Let's do question number first of exercise 13.3 That is exponents and power Question number first is Write the following numbers in the expended form हमें expended form में करना है Expended form हमें already पता है कि elaborate करके लिखना यह हम अपनी past classes में भी सीख चुके है Expended form क्या होती है First value लिख लेते हैं अपनी First value है हमारी 279404 तो हम इसको expanded form में क्या लिखेंगे देखिए हमने पता है यह Ones है, Tens है Hundred है, Thousand है Ten Thousand है And Lack है तो 2 की 2 as it is in 2 कितनी zeros लग जाएंगी 1 के आगे 1, 2, 3, 4, 5 2 के आगे 5 digits हैं तो 1 के आगे यहाँ पे 5 zeros लग जाएंगे 3, 4 and 5 Plus 2 के बाद कौन सा नमबर था 7 तो हमने 7 लिख दिया अब हम किसे multiply करेंगे 1 के आगे किती zeros लग जाएंगी जितनी 7 के बाद digits थी 4 डिजिट थी तो 4 ही 0 लग जाएंगी यह क्या कहलाती है हमारी expanded forms अब 7 के बाद 9 था तो 9 के बाद 3 डिजिट है तो 1 के आगे 3 zeros लग जाएंगी अब 9 के बाद 4 था तो 4 के बाद 2 डिजिट है तो 1 के आगे 2 zeros लग गई Plus 0 into आप चाहें तो लिखें यह 0 लिखने की ज़रूरत नहीं है अब क्योंकि 0 के बाद 1 ही डिजिट है तो 1 के आगे 1 0 लग गई Plus 4 into 1 क्योंकि 4 क्योंकि 4 के आगे कोई डिजिट नहीं है तो 4 into 1 अब क्या करेंगे अब देखे 2 into अब हमें exponent chapter बढ़ने हैं तो exponent form मेरे लिखना होगा इन values को जो 1 के आगे zeros जितनी है तो अगर हमें इसको 10 की पावर में लिखती हूँ तो 10 की पावर कितनी हो जाएगी 10 की पावर वही होगी जितनी zeros हैं क्योंकि यह 5 zeros हैं तो 5 पावर हो जाएगी जितनी zeros होंगी उतनी ही 10 की पावर हो जाएगी अगर आप इसको open भी करेंगे तो यही value आएगी इसी तरीके से 7 into 1 के आगे 4 zeros है तो 10 की power 4 हो गई plus 9 into 1 के आगे 3 zeros है तो 10 की power 3 हो गई plus 4 into 100 में 2 zeros है तो 10 की power 2 हो गई plus 0 into अब 10 ही है तो 10 की power 1 लिख सकते हैं क्योंकि किसी की भी power 1 है तो मतलब वही number plus 4 into अब 1 का बाता था आपको पता है मैंने आपको last exercise में बताया 10 की power क्योंकि यहाँ पे sub values 10 की powers में हैं तो यहाँ पे 10 की power क्या आएगी अगर 10 की power 0 लिखते हैं तो उसका मतलब 1 ही होता है तो हम यहाँ पे 1 की जगा इस वाले 1 की जगे क्या लिख सकते हैं 10 की power 0 भी लिख सकते हैं तो यह क्या आ गई हमारी expanded form आ गई this is our answer इसी तरीके से next part करते हैं next number है हमारा 3006194 अब इसको expanded form में कैसे लिखेंगे 3 into अब 1 के आगे कितनी zeros आ जाएंगी 1 2 3 4 5 6 values हैं तो 6 zeros आ जाएंगी 3 4 5 6 plus 0 पहली वाली 0 3 के जस्ट बाद वाली 0 लिख रही हूं तो इसके इसमें कितनी zeros आ जाएंगी 1 के आगे 5 zeros फिर plus next वाली 0 लिख रही हूं तो यह वाली 0 लिख रही हूं तो 1 के आगे 4 zeros आ जाएंगी क्योंकि 0 के बाद 4 values हैं plus 6 into 6 के बाद 3 values हैं तो 1 के आगे 3 zeros आ गए plus 1 into 1 के बाद 2 zeros आएंगी क्योंकि 2 ही values हैं plus 9 into 9 के बाद 1 value है तो 1 0 आ गही 1 के आगे plus 4 कोई value नहीं है तो 1 आ गया अब इसको क्या लिख सकते हैं तो देखे, इसको क्या लिख सकते हैं, 3 into, 1 के आगे 6 zeros थी, तो 10 की पावर 6, 0 into, 1 के आगे 5 zeros थी, तो 10 की पावर 5, plus 0 into, 1 के आगे 4 zeros थी, तो 10 की पावर 4, plus 6 into, 1 के आगे 3 zeros थी, तो 10 की पावर 3, plus 1 into, 1 के आगे 2 zeros थी, तो 10 की पावर 2, plus 9 into, 10 की पावर 1, क्योंकि एक ही 0 थी, और 4 into ये ध्यान दीजेगा 1 कब आएगा अगर 10 की पावर 0 करतेंगे तो this is our answer let's do next part now next part है हमारा 2806196 अब कैसे करेंगे अब कैसे करेंगे तो देखिए 2 into 1 के आगे किती 0s लगेंगी जितनी values and 2 के बाद 6 values हैं तो 6 0s लग जाएंगी 3, 4, 5, 6 प्लस 8 के आगे 5 values हैं तो 5 0s लग जाएंगी यहां पर प्लस 0 into 0 के बाद 4 values हैं तो 4 0s लग गई प्लस 6 into 6 के बाद 3 0s लगेंगी क्योंकि 3 values हैं 1 into 2 values हैं तो 2 0 लग गई प्लस 9 into 1 value है तो 1 0 6 into 1 अब इसको exponent form में कर देंगे क्योंकि 2 में यहां पर 6 0s लगी हैं तो 10 की पावर क्या हो जाएगी 6 अगर आप देखेंगे अब 10 की पावर reduce होती चली जाएगी 0 तक सीधा सीधा यह भी फंडा लगा सकते हैं 10 की पावर 5 प्लस 0 into 10 की पावर 4 प्लस 6 into 10 की पावर 3 प्लस 1 into 10 की पावर 2 प्लस 9 into 10 की पावर 1 और प्लस 6 into 10 की पावर 0 अगर आप देखेंगे powers decrease होती चली जा रही है 1 से और हमें 0 तक लिखनी होती है तो this is our answer let's do next part 1 2 0 7 1 9 तो इसको कैसे लिखेंगे 1 into 1 के आगे किती 0s लगें क्योंकि 5 digits हैं तो 5 0s लग गए प्लस 2 into 1 के आगे 4 0s लग जाएंगे क्योंकि 4 values है 0 into 1 के आगे 3 0s लग जाएंगे क्योंकि 3 values है प्लस 7 into 1 के आगे 2 0s लग जाएंगे क्योंकि 2 values है प्लस 1 इंटू 10 क्योंकि एक ही value है प्लस 9 इंटू 1 तो अब इसको क्या लिख सकते हैं तो देखिए 1 इंटू क्योंकि यहाँ पे 1 के आगे 5 zeros थी तो 10 की power 5 2 इंटू 10 की power 4 direct एक-एक value एक-एक power कम होती चली जा रही है ध्यान दीजेगा 7 इंटू 10 की power 2 प्लस 1 इंटू 10 की power 1 प्लस 9 इंटू 10 की power 0 यह ध्यान दीजेगा 1 को हम क्या लिख सकते हैं 10 की power 0 last part कर लेते हैं 2, 0, 0, 6, 8 तो इसको क्या लिख सकते हैं 2 इंटू 1 के आगे 4 zeros लग जाएंगी क्योंकि 2 के बाद 4 values है 0 इंटू पहले वाली 0 के बाद 3 values हैं तो 3 0 लग गई दूसरी वाली 0 के बाद 2 values हैं तो 2 0 लग गई 6 के बाद 1 ही value है तो 1 के आगे 1 0 और 8 के बाद कोई value नहीं है तो 1 अब क्या लिख सकते हैं इसको 2 इंटू 1 के आगे 4 zeros हैं तो 10 की power 4 प्लस 0 इंटू 10 की पावर 3 आप आप आवर्स डेक्रीस होती चली जाहेंगी इंटू 10 की पावर 2 प्लस 6 इंटू 10 की पावर 1 प्लस 8 इंटू 10 की पावर 0 इस दा आंसर आप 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